Hello Viewers, Welcome back to our channel आज की जो वीडियो है उसमें हम डिजाइनर बोटनेक गला कटिंग करेंगे आप इस वीडियो कम्प्लीट देखने के बाद आप इस गले को असानी से कटिंग कर सकते हैं अगर आप नीचे से वी शेप नहीं रखना चाहते तो आप सिंपल बोटने गला वीडियो देखने के बाद कम्प्लीट कट कर सकते हैं सबसे पहले हमने गला कटिंग करने के लिए बुकरम का एक पीस लिया है जिसमें जो हमारी बुकरम की चोड़ाई रखी है हमने वो साड़े दस इंच की रखी है और जो हमारी बुकरम की लंबाई है वो साड़े आठ इंच है दुबारा बताना चाहूंगा आपको जो हमारे बुकरम की जो चोड़ाई है वो साड़े दस इंच है और जो हमारे बुकरम की जो लंबाई है वो साड़े आठ इंच हमने रखी है अब हमें इस भुक्रम को डबल फोल्ड कर लेना है बिल्कुल सेंटर से हमें इस भुक्रम को डबल फोल्ड करना है फोल्ड करने के बाद जो हमारे गले के बीच का गैप है वो आठ इंच का है तो उसका हाफ हमें चार इंच पर एक निशान लगा लेना है 8 इंच का gap पर आप देख सकते हैं 4 इंच पर हमने एक निशान लगा लिया है अब जो हमें गला जो हमारा निचे तक रड़ी रखना है वो 4.5 इंच रड़ी रखना है तो हम 4.5 इंच पर एक निशान लगा लेंगे चार इंच जिससे हमारा गला एक दम रड़ी हो जाएगा और जो आदा इंच हम एक्स्टा लेंगे जब उपर की साइड हम तीरे जोडेंगे तो उसमें हमारा आदा इंच दब जाएगा इस तरीके से हमें इस मेजरमेंट से एक बोक्स बना लेना है अब हमें आदा इंच पर V-shape cutting करने हैं अगर आप आदा इंच नहीं लेना चाहते तो आप आदा इंच से एक्स्टा भी ले सकते हैं या फिर कम भी ले सकते हैं और धाई इंच निच्च तक इस V-shape को मिला देना है डाई इंच हमने V-shape की जो चोड़ाई है और निच्चे से डाई इंच लंबाई रखी है अब हमें एक बीच में लाइन ट्रो की है उसमें 1.5 इंच पर एक निशान लगाएंगे इस 1.5 इंच के निशान पर हमें अपने बोट नयक गले की शेप दे देनी है इस 1.5 इंच के निशान लगाने से आप असानी से बोट नयक गले को शेप दे सकते हैं अगर आप नीचे से V-shape नहीं कटिंग करना चाहते हैं अपने गले को तो आप इस बोट नयक गले को कटिंग कर सकते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बैल आइकन को दबा लें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुच जाएगा, इस तरीके से जो हमने अपना गला है वो कटिंग कर लिया है, अब भार से एक एक इंच की दूरी पर ह हमने अपने कंप्लीट गले को कटिंग कर लेना है, और ऐसी बहुत सारी वीडियोज हमारे चैनल पर अविलेबल हैं, जिनको देखकर आप असानी से सिलाई सीख सकते हैं, इस तरीके से जो हमने अपने गला है वो कटिंग कर ली है